हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको Polarr App का यूज़ करके आपको किसी भी पिक्चर को एडिट करना सिखाऊंगा। एंड गाइस, उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। सो गाइस, सबसे पहले आपको पोलर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेनी है। जस्ट आपको प्ले स्टोर पे जाना है एंड यहाँ पे आप सब पोलर सर्च कीजिएगा, आपको फर्स्ट में ये वाला एप्लीकेशन ओपन होके आ जाएगा। इसे आपको डाउनलोड कर लेनी है एंड डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी है। एंड ओपन करने के बाद गाइज आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। एंड उसके बाद गाइज आपके सामने कुछ इस टाइप का आएगा। सो जस्ट ऊपर में आपको कैंसिल का बटन दिखेगा, जस्ट आपको यहाँ से कैंसिल कर देनी है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको साइड में यहाँ से ओपन का बटन दिखेगा, जस्ट आपको ओपन वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज आपको यहाँ से अलाउ वगैरह मांगेगा, सो जस्ट आपको यहाँ से अलाउ कर देनी है। एंड जो भी आपका गैलरी का पिक्चर होगा सभी यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। एंड जिस भी पिक्चर को आपको यहाँ से एडिट करनी है जस्ट उसे आपको सिलेक्ट कर लेनी है। मैं यहाँ से कोई भी एक पिक्चर को यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा एंड कुछ इस टाइप का लोडिंग लेगा। एंड उसके बाद गाइज आपका पिक्चर जो है पोलर एप्लीकेशन में फाइनली ओपन हो जाएगा। एंड गाइज ओपन कर लेने के बाद सबसे पहले आपको पिक्चर को थोड़ा क्रॉप करनी है। जिस भी साइज़ में आपको क्रॉप करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। सो जस्ट आपको क्रॉप करने के लिए यहाँ नीचे में आपको ट्रांसफॉर्म का बटन दिखेगा, जस्ट आपको ट्रांसफॉर्म वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड जिधर से आपको क्रॉप करनी है आप सब यहाँ से कर लीजिएगा। फिलहाल मैं कुछ इतना करने के बाद नीचे से डन कर लूँगा। एंड इतना कर लेने के बाद गाइस सबसे पहले इसका आपको लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो जस्ट आपको यहाँ से नीचे में एडजस्ट का बटन दिखेगा, जस्ट आपको यहाँ से एडजस्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को आपको टेन परसेंट ऐड कर लेनी है। एंड उसके बाद गई जो है यहाँ से हाईलाइट है, आप सब पिक्चर के हिसाब से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कीजिएगा। आप आपके पिक्चर में जितना भी यहाँ से हाईलाइट्स होंगे उसी के हिसाब से आपको कम या ज़्यादा कर लेनी है। सो जस्ट मैं यहाँ से हाईलाइट को फिफ्टी परसेंट डिक्रीज़ कर दूँगा। एंड शैडो है इसे भी आप सब पिक्चर के हिसाब से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल इसे भी मैं लगभग साठ परसेंट इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड नीचे में आपको ब्लैक का ऑप्शन दिखेगा, इसे भी आपको टेन परसेंट डाउन कर लेनी है। एंड यहाँ से टेन परसेंट डाउन कर लेने के बाद गाइज यहाँ से आपको यहाँ से आपको साइड में कलर्स का आपको बहुत कुछ मिलता है। सो जस्ट कलर्स पे आने के बाद आपको यहाँ से वाइब्रेंस को लगभग आपको ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ कर देनी है। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से एच एस एल का बटन दिखेगा, जस्ट आपको एच एस एल वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड जो लाइटरूम में मिक्स टूल होता है सेम वही यहाँ से एच एस एल में दिया हुआ है। सो जस्ट सबसे पहले आपको यहाँ से रेड कलर मिल जाता है। सो अगर आपके पिक्चर में रेड कलर है सो आप सब उसका सैचुरेशन इंक्रीज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे भी लगभग टेन के राउंड इंक्रीज़ कर लूँगा।
एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से ऑरेंज कलर मिल जाता है सेकंड में, जो फेस का कलर होता है। एंड ऑरेंज कलर को सिलेक्ट करने के बाद इसका सैचुरेशन आपको टेन परसेंट डाउन कर लेनी है। मैं यहाँ से टेन परसेंट डाउन कर लूँगा। एंड जितना आपको फेस वाइट चाहिए उसके हिसाब से आप सब लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल मैं यहाँ से थर्टी के राउंड लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड गाइज़ और भी जो आपका बैकग्राउंड का कलर है, जैसे कि यहाँ से मैं येलो कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड इसका ह्यू आपको जो भी रखना है, जिस भी कलर में आपको रिटचिंग करना है, आप सब यहाँ से कर लीजिएगा। सो मैं यहाँ से येलो का जो है ह्यू है लगभग मैं टू हंड्रेड कर लेता हूँ। एंड गाइज़ आप सब ध्यान रखिएगा, लाइटरूम में जो यहाँ से हंड्रेड तक ही यहाँ से चेंज होता है, लेकिन इसमें जो है टू हंड्रेड तक होता है। एंड इतना कर लेने के बाद आप सब यहाँ से इसका सैचुरेशन भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। मैं इसे भी लगभग साठ परसेंट इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड उसके बाद गाइस जस्ट मैं यहाँ से ग्रीन कलर को सिलेक्ट करूँगा एंड इसका भी मैं लगभग ह्यू को लगभग वन हंड्रेड के आसपास जो है इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड सैचुरेशन इसे भी मैं लगभग लगभग फोर्टी के आसपास इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज और भी जो आपका कपड़ों वगैरह का कलर है आप सब उसका सैचुरेशन इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। सो जस्ट मैं यहाँ से ब्लू का सैचुरेशन लगभग ट्वेंटी परसेंट डाउन कर देता हूँ, क्योंकि हमारे कपड़ों में थोड़ा थोड़ा ब्लू कलर आ रहा था। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से टोनिंग का बटन मिल जाता है। यहाँ पे भी आप सब जो भी कलर का यहाँ से hue and shadow and saturation वगैरह आप सब यहाँ से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे छोड़ देता हूँ। एंड यहाँ से इफेक्ट मिल जाता है, फ्रिंगिंग मिल जाता है, डिटेल्स मिल जाता है। सो जस्ट आपको डिटेल्स वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ से जितना भी आपको पिक्चर में क्लैरिटी ऐड करनी है आप सब यहाँ से अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ से ट्वेंटी परसेंट क्लैरिटी को ऐड कर देता हूँ। एंड शार्प आपको पिक्चर जितना चाहिए अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। इसे भी मैं यहाँ से शार्प को ट्वेंटी परसेंट ऐड कर दूँगा। एंड इतना करने के बाद आपको यहाँ से कर्व टूल मिल जाता है, आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे यूज़ नहीं करूँगा। एंड उसके बाद मैं यहाँ से विग्नेट पे क्लिक कर देता हूँ। एंड जितना भी आपको यहाँ से विग्नेट ऐड करनी है आप सब यहाँ से डिस्क्रीज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे भी ट्वेंटी के आसपास डिस्क्रीज़ कर लेता हूँ। एंड यहाँ से और भी बहुत कुछ है, सो इसे भी मैं छोड़ देता हूँ फ़िलहाल। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज आपको यहाँ से नीचे से डन कर लेनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर हमारा पिक्चर कुछ इस टाइप से जो है रिटच हो चुका है। सो उसके बाद गाइज ये वाले पिक्चर को आपको गैलरी में सेव कर लेनी है। सो आपको सेव करने के लिए जस्ट ऊपर में आपको यहाँ से एरो का बटन दिखेगा, जस्ट आपको एरो वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज यहाँ से आपको सेव न्यू फोटोज़ पे आपको क्लिक करनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो रहा है।
अभी देख सकते हैं पिक्चर हमारा पूरी तरीके से गैलरी में सेव हो चुका है। एंड सेव होने के बाद गाइज अभी पिक्चर में हमारा कुछ और काम बाकी रह गया है, जैसे यहाँ से फेस वगैरह को स्मूथ करना। सो आप सब इसे ऑटोडेस्क स्केचबुक से कर सकते हैं। अगर आपको फेस स्मूथ करने नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वो वाले वीडियो देख के फेस स्मूथ करना सीख सकते हैं। एंड गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।